So guys welcome back to another video. तो इस वीडियो में भी मैं आप लोगों को बहुत सारे हिप हॉप का अपडेट्स दूंगा, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखना। तो पहले हम लोग बात करेंगे raftaar भाई के बारे में। तो raftaar भाई एक स्टोरी लगाए थे, आप लोग देख सकते हो, जिधर एक साइड पे raftaar भाई का बहुत पुराना फोटो है और एक साइड पे अभी का फोटो है। तो अभी हम लोग बात करेंगे hellac के बारे में। तो hellac एक पोस्ट करते हुए कैप्शन पे लिखे नवाबी ठाट एल्बम ने इनका नहीं उखाड़ा डैश, और लिखा था दिस 26 मार्च। तो हो सकता है hellac के तरफ से Kr$na के लिए रिप्लाई ट्रैक आए। आप लोग क्या सोचते हो comment में जरूर बताना। और मैंने पिछली वीडियो में आप लोगों को बताया था कि हरकत वाला फरदीन एक ट्रैक लगाए थे स्टोरी पे, जिधर hellac के लिए डिस थे। तो किसी ने हरकत वाला फरदीन को बोला hellac वाला गाना दो, तो हरकत वाला फरदीन लिखे मैंने तो प्रेडिक्शन किया था सिर्फ, और गाने थोड़ा दिन में आने वाला था, मेरे को क्या पता ये सही में टांग देगा। तो आप लोग जानते हो hellac ने emiway bantai को अनफॉलो कर दिया इंस्टाग्राम से, और काफी सारे लोग ये भी बोल रहे हैं कि bantai Records भी छोड़ दिया है, तो उसी के ऊपर ये स्टोरी थे। तो अभी हम लोग बात करेंगे loka के बारे में। तो loka एक स्टोरी लगाते हुए लिखे with a heavy heart I got let you all know I won't be a part of Bantai Records anymore due to personal reason in my life. This journey was a special one and I learned a lot from the family. My wishes and luck will always be there for all my brothers in the label and respect for Emiway will only go up for supporting so many independent artists. और भी काफी कुछ लिखे थे, आप लोग चाहे तो पॉज करके पढ़ सकते हो। तो बेसिकली loka ने bantai Records लेबल छोड़ दिया है उनके लाइफ में कुछ पर्सनल रीजन के वजह से। और loka ये भी कहे कि emiway के लिए रेस्पेक्ट सिर्फ बढ़ते रहेंगे क्योंकि emiway बहुत सारे इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट को सपोर्ट करते हैं। तो इस मैटर पे आप लोग क्या सोचते हो comment में जरूर बताना। तो अभी हम लोग बात करेंगे रायचू के बारे में। तो रायचू hellac वाले मैटर पे एक स्टोरी लगाते हुए लिखे, बोला था ना ये सब चल देंगे एक दिन, कोई ना सब अच्छे से करो, बस जो बार्स लिखो समझ जाया करो, फ्यूचरिस्टिक शीट है। तो अभी हम लोग बात करेंगे बेला भाई के बारे में। तो बेला एक स्टोरी डालते हुए लिखे, मैंने सबको अनफॉलो किया था क्योंकि इस सीन का किसी बहुत बड़ा ओजी आर्टिस्ट से बहस हो गई थी, किसी का गुस्सा मेरे ऊपर उतरने का क्या फायदा bro, just because I am sincere enough to listen you. बहुत बातें दिल में दबा के बैठा हूँ, बोलता नहीं हूँ क्योंकि तुम लोग कंट्रोवर्सी बना देते हो, मेरे को ये सब नहीं पसंद। I stop this यार, मैंने तुमको रीजन दे दिया, ये सीन आप लोगों का है, रूल करो आराम से जब तक चाहो। Leave me, I am on my own, मेरा फैन लोग नहीं आते डीएचएच में, they belong to me, they belong to my music. मेरे फैंस बस टूटे दिल के लोग हैं जिन्हें मैं हिल कर रहा। लगता है बेला भाई के साथ इंडस्ट्री का कोई बड़ा आर्टिस्ट का कुछ इशू हो गया था, इसलिए बेला भाई सबको अनफॉलो कर दिए थे। किसी का नाम तो बेला भाई नहीं लिए। आप लोग क्या सोचते हो कौन हो सकता है comment में जरूर बताना। तो बस इस वीडियो में तो इतना ही, मिलता है आप लोगों से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and take care.